दोस्तों, एक कहानी आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। एक बार एक पेड़ पर बंदर और चिड़िया रहते थे, तो उस पेड़ पर आग लग गई। बंदर उछलकर दूसरे पेड़ पर बैठ गया, चिड़िया भी उड़कर दूसरे पेड़ पर चली गई। तो थोड़ी देर बाद चिड़िया बंदर को बोलती है कि बंदर भैया, हमने इस पेड़ पर इतना समय बिताया है, ये पेड़ हमारा घर था, ये अब जल रहा है, तो हमें कुछ करना चाहिए। तो बंदर हंसता है कि तुम छोटी सी चिड़िया, मैं अकेला बंदर, हम क्या करेंगे। चिड़िया उससे रिक्वेस्ट करती है, लेकिन बंदर नहीं मानता। तो चिड़िया क्या करती है, अपनी छोटी सी चोंच से जितने भी तिनके, मिट्टी, पानी वो उठा सकती थी, उतना वो उस पेड़ पर डालना शुरू करती है। थोड़ी देर बाद और लोगों को पता लगता है आग लगी है, वो भी आ जाते हैं, बुझाते हैं, पेड़ की आग शांत हो जाती है। चिड़िया आकर थक कर अपने दूसरे पेड़ पर बैठती है तो बंदर हंसता है कि तुम्हें ये तो नहीं लगा कि ये आग तुमने बुझाई है, तुम छोटी सी चिड़िया जो कर रही थी, तुम्हें ये तो नहीं लगता कि उससे आग बुझी है। तो चिड़िया बड़ा अच्छा जवाब देती है कि बंदर भैया, फ़र्क नहीं पड़ता इस बात से कि आग मैंने बुझाई है कि नहीं बुझाई है या मेरा कितना योगदान था, लेकिन इतना मुझे पता है कि कल को जब इतिहास लिखा जाएगा इस पेड़ का, ये पेड़ जला था, तो मेरा नाम आग बुझाने वालों में और आपका नाम बराबर में बैठकर हंसने वालों में आएगा। तो दोस्तों, यही समय अब है, आप जितना कर सकते हैं, तिनके भर की भी हेल्प कर सकते हैं, उसे कीजिए। ये मत सोचिए कि जब सब करेंगे तो मैं करूँगा या कोई नहीं कर रहा तो मैं क्यों करूँ। ये जो पेड़ है, ये भारत रूपी पेड़, इस पर हमने अपना जीवन बिताया है और हमारा फ़र्ज बनता है हम इसकी सहायता करें, जितनी हो सकती है उतना करें। एक स्टेटस भी अच्छा शेयर कर दीजिए जानकारी का, वो भी सहायता में आएगा। और एटलीस्ट गलत जानकारी शेयर मत कीजिए, पैनिक जानकारी शेयर मत कीजिए। Thank you very much.